नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand cm Hemant Soren ने सहाय योजना का किया शुभारंभ। चाईबासा के एसोसिएशन ग्राउंड में बुधवार को झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने खेल की प्रतिभा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से सहाय योजना का शुभारंभ किया। इस योजना के तहत सरकार ने दो से दस हजार रुपये तक प्रोत्साहन राशि भी देने की घोषणा की है। बता दें, शुभारंभ के दौरान सीएम श्री सोरेन ने अपने संबोधन में कहा कि ग्रामीण स्तर से लेकर प्रखंड व जिला स्तर तक खिलाड़ियों का चयन होगा, उसी के आधार पर उन्हें राष्ट्रीय स्तर तक पहुंचाया जाएगा, जिसकी सारी जिम्मेदारी सरकार की होगी। सीएम श्री सोरेन ने कहा कि पश्चिमी सिंहभूम जिला नक्सलवाद प्रभावित क्षेत्र के नाम पर लोगों को भय होता है, लेकिन अब नहीं होगा। यहाँ खुशी से लोग रहेंगे। उग्रवादी क्षेत्र के नाम पर लोगों को डराया जाता है, लेकिन जो ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोग आज भी खुशी के साथ रहते हैं, उन्हें किसी तरह का डर नहीं होता है। झारखंड के कई इलाकों में बर्फीली हवा के बहाव की वजह से बुधवार को ठंड में बढ़ोतरी हुई है, जिससे सिहरन बढ़ गई है। राज्य के छह जिलों में न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे चला गया है। इस कारण आमजन ने दिन में भी कनकनी महसूस की और ठंड से बचाव के लिए गर्म कपड़े का सहारा लिया। बता दें, पश्चिमी विक्षोभ के हिमालयी तट पर सक्रिय होने की वजह से उत्तर दिशा से ठंडी हवा का बहाव तेज हो गया है। राज्य की उत्तर दिशा से ठंडी हवा का प्रवेश झारखंड में हो रहा है। अभी राज्य के उत्तर पश्चिम भाग में डाल्टनगंज, गढ़वा, लातेहार, चतरा, कोडरमा और लोहरदगा के अलावा समीपवर्ती इलाके में ठंड का प्रभाव ज़्यादा है। jpsc परीक्षा रद्द करने की मांग को लेकर सड़कों पर उतरे छात्र। सातवीं से दसवीं jpsc परीक्षा रद्द करने की मांग को लेकर बुधवार को झारखंड के सभी जिलों के सैकड़ों अभ्यर्थियों ने मोराबादी मैदान में उग्र रैली निकाली। अभ्यर्थी मोराबादी मैदान से निकलते हुए मुख्यमंत्री आवास घेराव करने के लिए निकले, लेकिन उन्हें मोराबादी मैदान के बीच रास्ते में बैरिकेडिंग कर पुलिस ने रोक दिया, जहां सड़क पर ही बैठकर प्रदर्शन कर रहे हैं। बता दें, अभ्यर्थियों ने बताया कि झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा कई ओएमआर सीट भुला दिए गए हैं। इसके बाद भी आयोग इसे लेकर कोई निर्णय नहीं ले रहा है। ओमिक्रोन को झारखंड में फैलने से रोकने के लिए क्या कदम उठाए जाएंगे? कोरोना वायरस का नया वेरिएंट देश में तेजी से फैल रहा है। इस वेरिएंट से सबसे ज़्यादा प्रभावित अगर कोई अन्य राज्य है तो वो राजस्थान है। बता दें, अब ओमिक्रोन को लेकर के एक बयान देते हुए स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने बताया कि राज्य में इसके बचाव के लेकर क्या एहतियात बरते जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि WHO ने ओमिक्रोन को लेकर के अपनी राय दी है, जिसमें ये कहा गया है कि इसके डेल्टा वेरिएंट की तुलना में सात गुना ज़्यादा फैलने की क्षमता है, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि इसका आकलन अब तक सटीक रूप से किया गया है।
लेकिन हम इसे लेकर पूरी तरह गंभीर हैं और कई ज़रूरी कदम उठाए जा रहे हैं, जैसे कि हम कोशिश कर रहे हैं कि टेस्टिंग ज़्यादा से ज़्यादा हो। इसके साथ ही उस जगह को ट्रैक कर रहे हैं जहां पर इसके फैलने की संभावना ज़्यादा है। पलामू और हजारीबाग मेडिकल कॉलेज में एडमिशन की मिली मंजूरी। नेशनल मेडिकल कमीशन ने पलामू और हजारीबाग मेडिकल कॉलेज में एडमिशन को लेकर अपनी मंजूरी दे दी है। इसके साथ ही शैक्षणिक सत्र 21-22 के लिए एमबीबीएस के 100 सीटों पर एडमिशन हो सकेगा। बता दें, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि इस संबंध में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया के साथ ही एडिशनल चीफ सेक्रेटरी से बातचीत हुई। एक दो दिनों के अंदर मान्यता संबंधी पत्र प्राप्त हो जाएगा। इस मामले को लेकर झारखंड के स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने भी इसकी पुष्टि की है। एचईसी कर्मचारियों को अब दो माह का वेतन मिलेगा। पिछले चौदह दिनों से बकाया वेतन भुगतान की मांग को लेकर आंदोलनरत एचईसी कर्मचारियों को अब दो माह का बकाया वेतन भुगतान कर दिया जाएगा। बता दें, पहले एचईसी प्रबंधन एक माह का बकाया वेतन देने की बात कह रहा था। बुधवार को एचईसी प्रबंधन और मजदूर यूनियन के बीच वार्ता हुई। इसमें तय हुआ कि कर्मचारियों को एक माह के बदले दो माह का बकाया भुगतान किया जाएगा। बकाया वेतन नए साल में यानी 4 जनवरी 2022 तक हर हाल में कर दिया जाएगा। आज गुरुवार को रामगढ़ बंद। रामगढ़ जिले में अनियमित विद्युत आपूर्ति एवं रांची नई दिल्ली भया बरकाकाना चलने वाली राजधानी एक्सप्रेस, रांची चोपन एक्सप्रेस जैसे प्रमुख ट्रेनों का परिचालन पूर्ण रूप से बंद कर देने के विरोध में बुधवार की शाम शहर में रामगढ़ चैम्बर ऑफ कॉमर्स की अगुवाई में मशाल जुलूस निकला। इसके बाद गुरुवार को पूरे रामगढ़ जिला बंद का आह्वान किया गया। बता दें, इसको लेकर बुधवार को शहर के मेन रोड, चट्टी बाजार, थाना चौक आदि इलाकों में रामगढ़ चैम्बर ऑफ कॉमर्स की ओर से नुक्कड़ सभा आयोजित की गई। साथ ही लोगों से बंद को लेकर समर्थन मांगा गया। एक्शन में गुमला पुलिस, रविंद्र गांझू की तलाश जारी। भाकपा माओवादी के नक्सलियों द्वारा पंद्रह दिन पहले कुरुमगढ़ थाना के नए भवन को उड़ाने के बाद गुमला जिला के पुलिस एक्शन में है। गुमला पुलिस व सीआरपीएफ ने कुरुमगढ़ इलाके में नक्सलियों की तलाश शुरू कर दी है। इस अभियान के तहत बुधवार को गुमला एसी डॉक्टर एहतेशाम वकारिब नक्सलियों को खोजने जंगल में घुसे। साथ में प्रशिक्षु एसपी सुशंभु जैन, सीआरपीएफ के कमांडेंट अनिल मिंज भी पुलिस जवान व सीआरपीएफ के साथ थे।
सत्तर साल से अधिक वाले भी कर सकेंगे हज यात्रा। अब सत्तर साल से अधिक उम्र वाले वृद्ध भी हज पर जा सकेंगे। बता दें, सऊदी अरब ने सत्तर साल से अधिक उम्र के लोगों के हज पर लगाई गई पाबंदी हटा ली है। इस संबंध में केंद्रीय हज कमेटी का आदेश आ गया है। यह जानकारी झारखंड हज कमेटी के अध्यक्ष व जामताड़ा के विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने दी है। बता दें, इस फैसले से अब सत्तर साल से अधिक उम्र वाले लोगों में खुशी है। गौरतलब है कि केंद्रीय हज कमेटी ने हज के ऑनलाइन फॉर्म भरने की आखिरी तारीख इकतीस जनवरी घोषित कर दी है। इस तारीख तक आजमीन हज पर जाने के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस बार भी हज पर वही लोग जा सकेंगे जिन्होंने कोरोना के दोनों टीका लगवा लिए हैं। झारखंड में कोरोना के पंद्रह नए केस मिले हैं, जबकि तेरह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ पच्चीस है। भारत में छः हज़ार नौ सौ चौरासी नए केस मिले हैं, जबकि इक्यासी सौ अड़सठ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या छियासी हज़ार नौ सौ तैंतालीस है। झारखंड में सबसे अधिक अविकसित बच्चे के हो रहे पैदा, पता लगा रहे रिम्स के डॉक्टर। अनुवांशिक कारणों से अविकसित बच्चे खुद और स्वजन के लिए बोझ की तरह हो जाते हैं। बता दें, मानसिक और शारीरिक तौर पर अपूर्ण बच्चे के लिए जीवन चुनौती बन जाती है। देश में करीब एक लाख बच्चों में मात्र सात से आठ बच्चे ही ऐसे होते हैं, जबकि झारखंड में इनकी संख्या अधिक है। सरकार के टास्क के बाद रिम्स इसके अध्ययन और उपाय में जुटा है। पिछले दो साल के भीतर पैदा हुए चार हज़ार बच्चों और दो हज़ार गर्भवती महिलाओं का सैंपल लेकर इसकी जांच कराई गई है, जिन पर अध्ययन भी चल रहा है और इलाज भी। बता दें, चार हज़ार बच्चों में से पच्चीस बच्चों में जी सिक्स पी डी की कमी पाई गई है। झारखंड एटीएस में दर्ज हथियार तस्करी मामले को एनआईए ने किया टेक ओवर। झारखंड पुलिस के आतंकवाद निरोधी दस्ता में दर्ज हथियार तस्करी के केस को राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए ने टेक ओवर कर दिया है। बता दें, पूरा मामला माओवादियों अपराधियों को अवैध तरीके से हथियार व सुरक्षा बलों के कारतूस की सप्लाई से संबंधित है। इन हथियारों व कारतूसों का इस्तेमाल माओवादी व अपराधी लेवी वसूलने तथा सुरक्षा बलों पर हमले के रूप में करते हैं। हथियार सप्लाई के इस प्रकरण में सीआरपीएफ व बीएसएफ से जुड़े तीन जवान की भी झारखंड एटीएस ने गिरफ्तारी की थी। ट्रैफिक नियम तोड़ा तो मोबाइल पर एसएमएस भेजकर लिया जाएगा जुर्माना। झारखंड में ट्रैफिक पुलिस ने स्पीड पोस्ट से चालान भेजने की व्यवस्था को समाप्त कर दिया है। अब यातायात नियम का उल्लंघन करने वाले वाहन चालकों को उनके मोबाइल नंबर पर एसएमएस से चालान भेजा जाएगा।
बता दें, नियम तोड़ने के आधे घंटे के भीतर चालान वाहन मालिक के मोबाइल नंबर पर भेज दिया जाएगा। ट्रैफिक पुलिस की ओर से यह सिस्टम इसी माह से लागू करने की तैयारी की जा रही है। दरअसल उन्हीं चालकों के मोबाइल नंबर पर चालान का मैसेज भेजा जाएगा जिन्होंने 2016 के बाद वाहन खरीदा और रजिस्ट्रेशन के समय मोबाइल नंबर भी अंकित कराया होगा। खूंटी जिला स्तरीय मुख्यमंत्री आमंत्रण फुटबॉल प्रतियोगिता संपन्न। खूंटी जिला स्तरीय मुख्यमंत्री आमंत्रण फुटबॉल प्रतियोगिता 2021-22 का फाइनल मैच बुधवार को आयोजित किया गया। कार्यक्रम में उपायुक्त, उप विकास आयुक्त, परियोजना निदेशक, आईटीडीए ने खिलाड़ियों का उत्साहवर्धन किया। उपायुक्त शशि रंजन ने प्रतिभागियों को प्रेरित करते हुए उन्हें शुभकामनाएं दी तथा खिलाड़ियों को अपनी पूरी क्षमता के साथ खेलने के लिए प्रेरित किया। लोहरदगा में 750 क्विंटल धान की हुई खरीदारी। लोहरदगा डीसी दिलीप कुमार टोप्पो ने बुधवार को धान अधिप्राप्ति योजना वर्ष 2021-22 की शुरुआत कैरो प्रखंड अंतर्गत सढ़ाबे पंचायत स्थित डूमर टोली के लैप्स से की। इस मौके पर सात सौ उनचालीस क्विंटल धान की खरीदारी लैप्स द्वारा किया गया। बता दें, जिले में कुल 18 धान अधिप्राप्ति केंद्र हैं। वहीं कुल इक्यावन सौ दस किसानों ने अपना रजिस्ट्रेशन करा रखा है। झारखंड के सभी विश्वविद्यालय में छात्राओं को मिलेगा मातृत्व अवकाश। सभी विश्वविद्यालयों व कॉलेजों में एमफिल व पीएचडी कर रही छात्राओं को अब मातृत्व अवकाश तथा बच्चों की देखभाल के लिए अवकाश मिलेगा, जबकि परीक्षा फॉर्म भरने के लिए विशेष परिस्थिति में तिथि में विस्तार किया जा सकेगा। बता दें, केंद्र के निर्देश पर विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने सभी विश्वविद्यालय सहित उच्च शिक्षण संस्थानों को इसे लागू करने की दिशा में कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। झारखंड के राजस्व वसूली में हुई वृद्धि। राज्य की राजस्व वसूली में पिछले वर्ष के मुकाबले वृद्धि हुई है। हालांकि केंद्रीय सहायता में कमी दर्ज की गई है। पिछले वित्तीय वर्ष 2020-21 में वार्षिक लक्ष्य के मुकाबले अक्टूबर तक इकतीस पॉइंट नौ पाँच प्रतिशत की वसूली हुई थी। चालू वित्तीय वर्ष 2021-22 के दौरान इसी अवधि में वार्षिक लक्ष्य के मुताबिक अड़तीस पॉइंट छः दो प्रतिशत की वसूली हुई। बता दें, पिछले वित्तीय वर्ष अक्टूबर तक केंद्रीय सहायता व अनुदान मद में अड़तीस पॉइंट छः नौ प्रतिशत राशि मिली थी। रांची में देश भर के 800 से ज़्यादा पहलवान दिखाएंगे अपना दमखम। खेलगांव में कुश्ती का अखाड़ा सज चुका है। बता दें, दंगल का दाव पेच मेगा स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स के गणपत राय इंडोर स्टेडियम में दिखेगा।
इसमें झारखंड के 30 पहलवानों का एक दल भी शामिल हो रहा है। उम्मीद है कि मेजबान टीम की झोली पदकों से भरेगी। बता दें, इस दंगल में शामिल होने के लिए देश भर के खिलाड़ी रांची पहुंच चुके हैं। झारखंड कुश्ती संघ की तैयारी पूरी हो चुकी है। इस प्रतियोगिता का उद्घाटन भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह करेंगे। पैंतालीस सौ रुपये घूस लेते कोडरमा के डंडाडीह पंचायत सचिव गिरफ्तार। हजारीबाग एसीबी की टीम ने कोडरमा के डंडाडीह पंचायत सचिव को गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, एसीबी की टीम ने जयनगर के पथलकुदवा में पंचायत सचिव को घूस लेते रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार करने के बाद एसीबी की टीम उसे हजारीबाग ले गई। डंडाडीह निवासी लखपत यादव पिता बबून यादव ने हजारीबाग एसीबी में लिखित शिकायत दर्ज कराई थी। इसी शिकायत के आधार पर एसीबी की टीम ने यह कार्रवाई की है। सहाय योजना का पाँच जिलों में शुरुआत। पश्चिमी सिंहभूम के चाईबासा के अलावा सहाय योजना की शुरुआत सरायकेला खरसावां, खूंटी, गुमला और सिमडेगा से हुई। इसके तहत 14 से 19 साल के बहत्तर हजार युवक और युवतियां विभिन्न खेलों में हिस्सा लेंगे। वहीं विजेता और उप विजेता को पुरस्कार से सम्मानित भी किया जाएगा। बता दें, सहाय योजना के तहत एक नया मानचित्र राज्य में बनेगा। अब ग्रामीण क्षेत्र के प्रतिभाशाली खिलाड़ी को भी मंच सरकार देगी। कार्यक्रम का शुभारंभ खेल सचिव अमिताभ कौशल के स्वागत भाषण के साथ हुई। मौके पर मुख्य रूप से कैबिनेट मंत्री जोबा मांझी, मंत्री आलमगीर आलम, चंपई सोरेन, हफीजुल हसन, सांसद गीता कोड़ा भी मौजूद थे। रांची में खाद्य तेलों के दाम में गिरावट। राजधानी रांची में पिछले महीने की तुलना में इस बार खाद्य तेल और घरेलू राशन के दामों में मिला जुला असर देखने को मिल रहा है। बता दें, एक ओर जहां खाद्य तेलों के दाम में दो से दस रुपये प्रति लीटर तक गिरावट आई है, वहीं चावल और कुछ दालों की कीमत में चार से पाँच रुपये प्रति किलो की दर में वृद्धि हुई है। बता दें, राजधानी रांची में खुदरा बाजार में अरहर दाल पहले एक सौ पंद्रह रुपये प्रति किलो से बिकती थी, जो अब एक सौ पाँच रुपये प्रति किलो की दर से बिक रही है। रामगढ़ के गोला में हाथी ने एक ग्रामीण को मार डाला। रामगढ़ जिले के गोला प्रखंड अंतर्गत मुरपा गांव में बुधवार की अहले सुबह जंगली हाथियों के झुंड ने एक ग्रामीण किसान पर हमला कर दिया। बता दें, उसे सूंड के सहारे पटक पटक कर मार डाला। जानकारी के मुताबिक मुरपा गांव निवासी किसान गोलकनाथ महतो सुबह खलिहान में धान देखने निकला था। इसी बीच जंगली हाथी ने उसे पटक पटक कर मार दिया।
झारखंड हाई कोर्ट में पहली बार अदालती कार्यवाही का सीधा प्रसारण। झारखंड हाई कोर्ट में पहली बार अदालती कार्यवाही का सीधा प्रसारण किया गया। बता दें, बुधवार को जस्टिस अपरेश कुमार सिंह और जस्टिस अनुभा रावत चौधरी की खंडपीठ और जस्टिस आनंद सेन की एकल पीठ में होने वाली सुनवाई का यूट्यूब पर सीधा प्रसारण किया गया। बता दें, खंडपीठ में आपराधिक मामले और एकल पीठ में मिसलेनियस अपील पर सुनवाई हुई। हालांकि वर्तमान में ट्रायल के तौर पर उक्त दोनों कोर्ट की कार्यवाही का सीधा प्रसारण किया जा रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.